बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। Welcome to flavourful. अगर आप healthy and tasty food recipe सीखना चाहते हैं तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें। आज हम बनाने जा रहे हैं Chicken Manchurian, जिसे बच्चे क्या बड़े भी शौक से खाते हैं। आज रेस्टोरेंट स्टाइल में Chicken Manchurian बनाएंगे, जिसे बनाना बेहद आसान है, कोई मुश्किल नहीं। आइए स्टार्ट करते हैं, कोई भी चीज़ स्किप नहीं करनी। हमें लेना है chicken बोनलेस, बोटियों का साइज़ ये है। अब इसमें जाएगा एक अदद अंडा। इसके बाद हम ऐड करेंगे corn flour one and half tablespoon, soya sauce one tablespoon, सिरका वन टेबलस्पून। सिरका बहुत जल्दी tender करता है और जूसी भी करता है हमारे chicken को। काली मिर्च powder half teaspoon, ginger garlic paste quarter teaspoon, नमक जायके के मुताबिक। मिक्स वेल। आधे घंटे के लिए कर देते हैं मैरिनेट। आधा घंटा हो चुका है, हमने करना है फ्लेम ऑन और रख लेना है फ्राई पैन। ऑयल इसमें इतना डालना है कि हमारी मैरिनेट की हुई chicken फ्राई हो जाए। ऑयल हमारा प्री हीट हो चुका है। इसमें वन बाय वन chicken की बोटियाँ डालते जाएं, ज़्यादा करीब नहीं डालनी वरना ये एक दूसरे के साथ चिपक जाएंगी। फासला रखना है। ये सात मिनट एक साइड से फ्राई हो जाए तो हम साइड चेंज करते हैं। जब ये दोनों तरफ से इस तरह का कलर आ जाए तो उतार लें। ज़्यादा डार्क कलर नहीं करना तो फिर ये ज़्यादा हार्ड हो जाएंगी। कलर ऐसा रखना है। Chicken Manchurian बनाने के लिए रख ली है कढ़ाई। इसमें जाएगा two tablespoon oil, medium low रखना है इस तरह से। अब इसमें जाएगा बारीक पिसा हुआ लहसुन, डालकर चलाएं। लहसुन की प्यारी सी खुशबू आना स्टार्ट हो चुकी है तो इसमें क्रश की हुई बंद गोभी और शिमला मिर्च स्क्वायर शेप में कट करके डाल दें। इसको चलाएं। अब इसमें जाएंगे मसाले। काली मिर्च पाउडर हाफ टी स्पून। जो Chicken Manchurian है वो असल में बनती है काली मिर्च से। सिरका इसमें जाएगा one tablespoon, chilli sauce one tablespoon, soya sauce one tablespoon. इसको चलाएंगे। Soya sauce, चिल्ली सॉस और सिरका जो है अहम इंग्रेडिएंट्स है, इनके बगैर हमारा Chicken Manchurian नहीं बनेगा। ये आपके पास लाजमी होना चाहिए। इसके बाद इसमें जाएगा नमक जायके के मुताबिक, chicken powder one tablespoon. Chicken powder अगर आपके पास ना हो तो आप chicken क्यूब्स भी डाल सकते हैं, ये लाजमी डालना है। अच्छी सी मिक्सिंग करेंगे।
अब इसमें जाएगा एक से डेढ़ cup home made tomato ketchup, जिसका लिंक आपको ऊपर मिल जाएगा। इसको अच्छे से मिक्स कर लें। शिमला मिर्च और बंद गोभी के साथ केचप मिक्स हो चुका है। अब इसमें हम डालेंगे टू टेबलस्पून कॉर्नफ्लोर, एक कप पानी में मिक्स करके इसमें ऐड कर दें। इसको चलाते रहे हैं, तीन मिनट तक पकाएं। इस तरह से देखिए तीन मिनट हो चुके हैं ये। इसके बाद जो chicken फ्राई की थी वो भी इसमें डाल दें। अब हम इसे तीन मिनट तक पकाएंगे। ये केचप का अपना कलर आ चुका है, इसका मतलब ये है Chicken Manchurian रेडी है। अगर आपने मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब कर दें। ये fried rice के साथ आप सर्व करें। fried rice की रेसिपी आपसे ज़रूर शेयर करूंगी। इतना मज़ेदार Chicken Manchurian बन, बनकर तैयार हुआ है, जब आप खाएंगे तो हाथ रोक नहीं पाएंगे। नई नई रेसिपी सीखने के लिए मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें। नेक्स्ट वीडियो के साथ फिर मुलाकात होगी। अल्लाह हाफिज़।